हेलो फ्रेंड्स, तो आज का हमारा टॉपिक है quantitative measurement of bacterial growth. तो हमने बैक्टीरिया के बारे में अभी तक हम बहुत कुछ जान चुके हैं कि बैक्टीरिया होता क्या है, उसका स्ट्रक्चर, फिर उसके बारे में, उसके Culture media के बारे में जिसमें हमारा बैक्टीरिया ग्रो करता है, बाकी Culture media के आइसोलेशन के बारे में भी जान चुके हैं बैक्टीरिया। अब हम ये जानेंगे कि उनको हम मीज़र कैसे करेंगे, मतलब इतना कुछ हमने किया बैक्टीरिया को जन्म देने के लिए, बैक्टीरिया को प्रोड्यूस करने के लिए, तो वो हमारा आइसोलेट हमने जो किया था Culture media उसमें वो आ गया था। तो इन सब की पुरानी वीडियोस फ्रेंड्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगी, या आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाके और वहाँ से प्लेलिस्ट में ओपन करके आप देख सकते हैं सारी वीडियोस, ठीक है, या आई बटन में ऊपर आपको दिखता है वहाँ पर आप जाके देख सकते हैं। तो अब हमने बैक्टीरिया का जो आइसोलेट किया था हमने Culture media, उसको हमने जब इनएक्यूबेट किया तो उसके अंदर फिर क्या हुआ, हमारे जो बैक्टीरिया है वो ग्रो करना स्टार्ट कर देते हैं। तो बैक्टीरिया जैसे ही हमारे ग्रो करना स्टार्ट कर देते हैं, कुछ टाइम बाद फिर हमको ये भी ज़रूरी होता है मीज़र करना कि कितने बैक्टीरिया हो गए हैं, मतलब कोई भी Culture media है उसके अंदर कितने बैक्टीरिया हैं। तो इस चीज़ को मीज़र करने के लिए इसी को हम आज डिस्कस करेंगे कि कैसे उनको मीज़र करते हैं। जैसे हमारा ये एक क्या है, Culture media है, Culture media एक है, इसके अंदर हमारे बहुत सारे बैक्टीरिया हैं, हमने ले लिए, हमने आइसोलेट तो कर ही लिए थे अलग अलग तरीके के। अब हमको इसमें गिनना है, काउंट करना है, या कैसे भी हमको पता लगाना है कि इसके अंदर कितने बैक्टीरिया हैं। तो यही हमारा आज का मेन काम रहेगा, ठीक है फ्रेंड। अब इनको किस किस तरीके से पता करते हैं, क्या करते हैं, वो सब हम देख लेते हैं, ठीक है। तो इनको बेसिकली हम दो टाइप्स हैं, इनके दो तरीके हैं जिनसे हम इन्हें पता करते हैं मेथड। एक हमारा है टोटल काउंट और एक हमारा है viable count. Exam point of view से ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और इसमें डायरेक्टली हमसे पूछते हैं कि मतलब measurement of bacterial growth बताइए, टोटल और काउंट। तो टोटल और काउंट के अंदर भी वैसे बहुत सारे हैं, लेकिन हम यहाँ पे इतना देखेंगे जितना हम एग्जाम में लिख सकते हैं और उतने में हमें मार्क्स कंप्लीट मिल सकते हैं, ठीक है फ्रेंड। तो जैसे टोटल काउंट क्या होता है कि इसके अंदर हमारे जितने बैक्टीरिया हैं, तो बैक्टीरिया हमारा कंटिन्यूस क्या करते हैं, ग्रोथ करते हैं, रिप्रोड्यूस करते हैं अपने आप को आपस में। तो कुछ हमारे बैक्टीरिया मरते भी रहते हैं। ये तो हमारी ज़िंदगी का रीत तो यही है कि कुछ लोग मरते हैं और कुछ लोग जन्म लेते हैं। रियल लाइफ में भी होता है, ह्यूमन लाइफ में भी होता है, लिविंग बींग्स में भी यही होता है। तो जो बैक्टीरिया हमारे मर जाते हैं उनकी डेड बॉडी तो यहीं पे रहती है, और जो बैक्टीरिया हमारे जिंदा है वो भी है। तो टोटल काउंट में हम जो हमारे डेड बैक्टीरिया हैं प्लस जो हमारे अलाइव बैक्टीरिया हैं, हम दोनों बैक्टीरिया को काउंट करते हैं। ये हमारा क्या है, टोटल काउंट। और जो हमारा वायबल काउंट है, तो वायबल वर्ड से हम पहले भी परिचित हैं कि वायबल का मतलब होता है जो मतलब लिविंग बींग्स हो और जो अपने व्यवहारिक काम, मतलब डेली के जो अपने काम होते हैं, जैसे हम लोगों के लिए ये है। अब बैक्टीरिया का काम क्या है डेली का, वो अपने आप को रिप्रोड्यूस करते रहें, बढ़ते रहें और साथ के साथ Culture media से थोड़ा बहुत न्यूट्रिशेंट भी खाते रहें। तो वो हमारे क्या है, जिंदा, मतलब एक तरह से लिविंग। तो यहाँ पे हम वायबल, ये हमारा कौन सा हो जाएगा, टोटल काउंट में हो जाएगा। और जो हमारे सिर्फ इसमें से जो हमारे वायबल होंगे, मतलब जो हमारे सिर्फ अलाइव होंगे, जो हमारे जिंदा होंगे, उसको हम पढ़ते हैं वायबल काउंट में।
तो ये हम दो तरीकों को पढ़ेंगे और दो तरीके के हम बैक्टीरिया को काउंट करेंगे। अब कैसे कैसे करते हैं इस चीज़ को हम देख लेते हैं। तो हमारा जो टोटल काउंट मेथड है, इसमें हम एक तो इसको डायरेक्ट मेथड भी बोलते हैं। डायरेक्ट क्यों? सिंपल बात फ्रेंड्स, आपको ये तो पता ही है कि बैक्टीरिया जो हमारा है वो हमारा लिविंग बीइंग बहुत ही छोटा है, जिसको हम साधारण आंखों से तो देख नहीं सकते सिंपली। तो इसके लिए हम क्या करते हैं, माइक्रोस्कोप का यूज करते हैं देखने के लिए। अब डायरेक्ट मेथड में होता क्या है कि हम माइक्रोस्कोप से यूज करके इसको डायरेक्ट गिन लेते हैं कि कितने बैक्टीरिया हैं, बैक्टीरिया की कॉलोनी। अब जैसे ये है तो हमारे बैक्टीरिया कॉलोनी के फॉर्म में होते हैं। कॉलोनी मतलब होता है ग्रुप ऑफ बैक्टीरिया, मतलब एक बैक्टीरिया का ग्रुप, जैसे हम हैं तीन चार लड़कों का कोई ग्रुप बन गया, उसका हमारा नाम हो जाता है। वैसे यहाँ बैक्टीरिया के जो ग्रुप होते हैं ना, उसको हम कॉलोनी बोलते हैं। और एक कॉलोनी के अंदर हमारे लगभग साठ से सत्तर बैक्टीरिया होते हैं। ये चीज़ आप थोड़ा फ्रेंड याद रखना कि जो एक कॉलोनी हमारी होती है उसके अंदर अप्रॉक्सीमेटली, फिक्स तो नहीं है लेकिन अप्रॉक्सीमेटली साठ से सत्तर बैक्टीरिया होते हैं एक कॉलोनी के अंदर, ठीक है। तो हमको कॉलोनी को गिन लेना है, उसके बाद हम बैक्टीरिया को ऑटोमेटिक पता लगा लेंगे कि अगर जैसे हमने किसी में पाँच कॉलोनी गिन ली तो पाँच, ठीक है, मतलब हमारे तीन हंड्रेड, तीन सौ से चार सौ तक हमारे बैक्टीरिया उसमें होंगे। तो ऐसे हम पता लगा लेते हैं। डायरेक्ट मेथड हमारा ये है कि हम डायरेक्टली हम गिनते हैं। अब इसके अंदर हम दो चीज़ें देखते हैं, एक हमारा है काउंटिंग चैम्बर मेथड और एक हमारा है इलेक्ट्रॉन काउंटर मेथड। तो फ्रेंड ये होते तो बहुत सारे, इसके दो तीन तरीके और हैं, और अगर आप जगह जगह देखेंगे नोट्स तो कहीं कहीं आपको डिफरेंस भी मिलेंगे। तो फ्रेंड्स आपको कंफ्यूज नहीं होना है, बस आपको ये देखना है कि जिसका आपको समझ आए, जो आपको सिंपल लगे, उसके नोट्स बस आप देखो और एग्जाम के लिए उसके लिख के आओ, ठीक है फ्रेंड्स। ये, ये इस चीज़ पे डिपेंड करता है कि आपको किसके समझ आ रही हैं, वरना सिंपल और अच्छे तो सभी के होते हैं नोट्स, सभी कोई भी बुरा नहीं पढ़ाता, ठीक है फ्रेंड। तो चलिए हम देखते हैं पहला काउंटिंग चैम्बर मेथड। अब इसमें होता क्या है कि इसमें हम दो इंस्ट्रूमेंट लेते हैं। एक हमारा हो गया, हम डायरेक्ट सीधे समझ लेते हैं, एक हमारा ये है, इसको हम बोलते हैं अपना कॉलोनी काउंटिंग चैम्बर, मतलब इसके अंदर हम कॉलोनी जो होती है बैक्टीरिया की उनको हम काउंट करते हैं। और एक हमारा होता है हीमोसाइटोमीटर, ठीक है। अब आप यहाँ पे देख रहे होंगे हीमोसाइटोमीटर ऐसा होता है कुछ देखने में जैसे छलनी वगैरह हो आटे की, उस तरह से होता है, बस ये चौकोर में होता है हमारा रेक्टेंगुलर फेस में, ठीक है। अब इसका जो एक ये है ना, जिसको हमने पहले पढ़ा था सीव नंबर के रूप में, तो ये जो बीच का ये ब्लॉक है इसका साइज होता है हमारा वन एन एम स्क्वायर, और एक एन एम स्क्वायर इतना छोटा होता है कि इसमें से जो हमारा बैक्टीरिया की कॉलोनी है वो हमें ईजिली दिख जाती है, ठीक है, समझ रहे होंगे, ये इतना साइज का होता है। अब यहाँ पे हम करते क्या हैं कि जैसे ये हमारा है एक कॉलोनी, तो यह यहाँ से लाइट इसमें सप्लाई हो रही है। फिर हम क्या करते हैं, जो अपनी प्लेट है, जैसे ये हमारी जो भी प्लेट है, हमारी अगार प्लेट है या न्यूट्रिशन प्लेट है, ये है जिसमें हमारे बैक्टीरिया है बहुत सारे, जिसमें हमें काउंट करने हैं, उसको हम यहाँ से उठा के और इसके अंदर इस जगह से हम इसमें पुट कर देते हैं, प्लेस कर देते हैं। फिर इसके अंदर जब रखा जाता है, ऊपर यहाँ पे लगा होता है ये लेंस, लेंस के ऊपर हम रख देते हैं इस हीमोसाइटोमीटर को।
ठीक है, ध्यान से देखना थोड़ा। तो हमने जब हीमोसाइटोमीटर इसके अंदर रख दिया, इसके बाद हमने यहाँ पे प्लेस कर दिया है। अब होता क्या है कि यहाँ से बैक्टीरिया जैसे ही यहाँ से पास होंगे, नीचे से लाइटनिंग यहाँ से पड़ी रही है उस बैक्टीरिया पे, तो वो ग्लो भी कर रहे हैं। उसके बाद यहाँ पे जैसे ही इस चीज़ पे ना हमें दिखने लगती हैं, तो जैसे यहाँ पे हमें कॉलोनी एक दिख गई, एक दो, तो अब जैसे ये है इतना पूरा एरिया हमारा, इतना एरिया अभी हमारा पास हो रहा है, लेट कीजिए, ठीक है। तो हमारा ये जो हमारा हीमोसाइटोमीटर बना है, तो ज़रूरी तो नहीं कि हर एक ब्लॉक पे हमारा कॉलोनी आई जाए, ऐसा नहीं होता किसी किसी पे। तो हमारे छोटे से एरिया में जैसे यहाँ एक दो तीन चार पाँच, हमें जब पाँच छः सात, मतलब इतने जो ब्लॉक हैं इसमें हमें छः सात ब्लॉक ऐसे थे जिन पे हमें कॉलोनी मिल गई, तो हमने वो यहाँ पे नोट कर लिया सिंपल, छः सात हमारे ब्लॉक, सात लिख लिया हमने यहाँ, सात है। उसके बाद हमने फिर इसको और आगे बढ़ाया थोड़ा, यहाँ से घुमा के और आगे बढ़ाया, फिर हमने ऐसे कर करके हम टोटल काउंट कर लेते हैं। जैसे हमें अप्रॉक्सीमेटली ले लें तो हमें टोटल हमें मिल गई पच्चीस कॉलोनी एक छोटे से उसमें। तो हमने पूरा जब पास कर लिया, इसमें हमें दिखाई दे जाती हैं, ये है ना, इसी पे हमारी कॉलोनी चमक जाती है। पच्चीस कॉलोनी हमने पास कर ली। अब हम इसको क्या करते हैं, मल्टीप्लाई कर लेते हैं सिक्सटी सेवेंटी से, और जितना हमारा निकलता है उतनी हम टोटल, जैसे हमारे यहाँ पंद्रह सौ बैक्टीरिया निकले, तो हमारी मतलब इतनी छोटी सी प्लेट में पंद्रह सौ बैक्टीरिया थे। तो ये केवल मैंने अप्रॉक्सीमेटली अनुमान लगाया है, रियल में तो बहुत ज़्यादा ज़्यादा होते हैं बैक्टीरिया, छोटी सी जगह में भी लाखों बैक्टीरिया होते हैं, ठीक है फ्रेंड। तो आप ऐसे करके इससे ईजिली निकाल सकते हैं हमारा काउंटर चैम्बर मेथड। अब हम दूसरा अपना देख लेते हैं इलेक्ट्रॉन काउंटर मेथड। अगर फ्रेंड्स इसमें अभी भी कोई डाउट हो तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, मैं उसको आपको समझा दूंगा अच्छे से, चाहे मुझे पर्सनली बताना पड़े। ओके फ्रेंड, अब हमारा है इलेक्ट्रॉन काउंटर मेथड। अब इस वर्ड से ही हम समझ रहे हैं इलेक्ट्रॉन काउंटर मेथड मतलब ये कुछ इलेक्ट्रिसिटी इलेक्ट्रिसिटी से रिलेटेड है। तो इसमें करते क्या हैं, हम भी इसको सिंपल समझ लेते हैं कि जैसे ये हमारा एक ट्यूब है और इसमें ये हमारे हैं छेद, जिसको हम बोलते हैं ऑरिफिस होल। अब इसमें क्या है कि ये इतने छोटे होते हैं कि इसमें से सिर्फ हमारा बैक्टीरिया ही पास हो सकता है और कुछ हमारा इसमें पास होगा नहीं, ठीक है। मतलब जैसे जो हमारा है तो इसमें बैक्टीरिया हमारा पास हो जाता है, ये इतना हमारा छोटा होता है। इसके बाद हम करते क्या हैं कि यहाँ से हम डालते हैं सस्पेंशन, जो भी हमारा लिक्विड है, और ये हमने रखे हैं इलेक्ट्रोड, मतलब करंट पास। अब एक चीज़ आपको पता है कि कोई भी करंट जब हम यहाँ पे, जैसे जो हमारा वायर है तो यहाँ पे हमारा बल्ब लगा हुआ है, तो हमारा बल्ब कब जलेगा, जब हमारे ये वायर मतलब दोनों चिपक जाएंगे, दोनों में करंट प्रभावित हो जाएगा, तभी तो हमारा जलता है। मतलब करंट का पथ पूरा बनना चाहिए, जो हमारे सर्किट पूरा बनता है वो कंप्लीट होना चाहिए। तो यही यहाँ होता है कि ये देखिए, ये दूर दूर है ना हमारे, तो ये जब आपस में जुड़ जाएंगे तब हमारा यहाँ से करंट पास होगा और हमारा वोल्टेज जो है इसमें हमें वोल्टेज दिखाई देंगे। सिंपल ये होता है। तो अब होता क्या है कि जैसे ही हमारा बैक्टीरिया एक क्या है, लिविंग बींग्स है, ये सभी को पता है। और लिविंग बींग्स क्या होती है, गुड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी। आपको भी करंट लगता है, जानवरों को भी लगता है। तो क्या होता है, गुड कंडक्टर इलेक्ट्रिसिटी होते हैं ना, तो जो इलेक्ट्रिसिटी यहाँ से बैक्टीरिया जब पास होगा तो क्या होता है, यहाँ से पथ हमारा जो सर्किट है वो कंप्लीट हो जाता है और हमारा यहाँ से जो करंट है वो हमारा पास होने लगता है और हमारा बैक्टीरिया जो जहाँ, जो हमारा जहाँ वोल्टेज है वो शो करने लगता है अपने उसको। तो यही सिंपल है कि जैसे ही हमारा यहाँ से बैक्टीरिया कोई निकलता है वो हमारा ये पास करने लगता है, बाकी हमारा फ्लूइड यहाँ से बहता रहता है, बहता रहता है, बहता रहता है। अब वो हमारा बाहर होता रहता है हमारा, और जैसे ही हमारा कोई बैक्टीरिया यहाँ से निकलेगा वो तुरंत इलेक्ट्रिसिटी मतलब कर लेगा यहाँ से। और हमारा एक ना ये हमने यहाँ पे चार्ट में देख लेते हैं, जैसे ये हमारा चार्ट है तो यहाँ पे इसका बनता रहता है चार्ट। जैसे ही हमारा, जैसे ये हमारी लाइन चल रही है सीधी, जैसे ही कोई बैक्टीरिया मिला ये उठ गई, फिर सीधी चलने लगी, फिर कोई बैक्टीरिया मिला उठ गई। और ये हमारी जो पीक बन रही है ये इस चीज़ पे डिपेंड करती है कि कोई बैक्टीरिया कितना बड़ा है, कितना हाई है, कितना ज़्यादा है इस चीज़ पे। जैसे जो ज़्यादा बड़ा मिल गया ये ऐसे मिल गई, छोटे छोटे मिलते जा रहे हैं, चलती जा रही है हमारी पीक, फिर नहीं मिला फिर सीधे चल गई। तो ये ऐसे हमारा पूरा चार्ट बन जाता है। फिर हम फाइनली करते क्या है कि इनको गिन लेते हैं one two three four five six seven eight nine, और सारे गिन लेते हैं, उतने ही हमारे नंबर ऑफ बैक्टीरिया होते हैं, क्योंकि यहाँ पे सिंगल बैक्टीरिया निकल पाता है, इतनी ही इसमें जगह होती है कि केवल एक ही बैक्टीरिया निकल पाए। ठीक है फ्रेंड, तो ये हमारा सिंपल था इलेक्ट्रॉन काउंटर मेथड। इसके नोट्स मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, और अगर आपको फिर भी नहीं मिलते हैं तो आप कमेंट बॉक्स में बोल सकते हैं। अब ये हमारा हो गया। अब हम दूसरा अपना समझते हैं वायबल काउंट को। तो वायबल काउंट हमारे क्या होते हैं ये हम जानते ही हैं कि वो जिसमें हमारे लिविंग बींग्स, मतलब अब हम इसमें ऐसे बैक्टीरिया को गिनेंगे जो सिर्फ लिविंग हैं, मतलब जिंदा हैं, उनको हम गिनेंगे। तो ये हमारा इनडायरेक्ट मेथड भी इसको बोलते हैं, क्योंकि हम किसी के कंपैरिजन या किसी और चीज़ से हम इसको पता लगा लेते हैं। अब कैसे हम इस चीज़ को समझते हैं ज़रा, तो हमारा इसमें अभी हम दो तरीके देखते हैं। पहला हमारा है प्लेट काउंट मेथड, फिर हम देखेंगे मेम्ब्रेन फिल्टर काउंट मेथड। तो चलिए एक एक करके दोनों को देख लेते हैं। प्लेट काउंट मेथड। अब प्लेट काउंट मेथड में होता क्या है कि हमने अपनी पिछली ही वीडियो में पढ़ा था आइसोलेशन ऑफ प्योर कल्चर के बारे में, तो उसमें हमने एक मेथड पढ़ा था सीरियल डाइल्यूशन मेथड। तो अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी हो तो आप ये यहाँ से उसको देख सकते हैं, वरना मैं रिकैप में भी बता दूंगा। ठीक है फ्रेंड, तो उसमें ये होता था कि जैसे ये हमारा है सीरियल डाइल्यूशन मेथड, तो इसमें करते क्या है कि हमने लिया Culture media वो वाला जिसमें हमें मतलब अपने बैक्टीरिया को पता लगाना है, तो वो हमने लिए ये हमारा स्टॉक सॉल्यूशन पूरा। फिर इसमें से करते क्या है कि ये हमारे नौ नौ एम एल सॉल्यूशन हमने प्योर सॉल्यूशन ले ली, स्टेराइल, जिसमें मतलब कोई मिलावट नहीं है, शुद्ध है। इसके बाद हम यहाँ से एक एम एल इसमें मिलाते हैं सॉल्यूशन, तो एक एम एल हमने मिलाया तो उसमें कुछ बैक्टीरिया हमारे इसमें चले जाएंगे, मिल गया। फिर हमने जब इसको पूरा कंप्लीट कर लिया तो इसमें से हम फिर एक एम एल इसमें मिला लेते हैं, इसको कंप्लीट मिलाने के बाद फिर हम इसमें से एक एम एल इसमें मिला लेते हैं, फिर कंप्लीट इसको पूरा मिलाने के बाद फिर इसमें से एक एम एल इसमें लेते हैं, फिर इसमें से एक एम एल इसमें। तो हमने किया क्या यहाँ पे कि हमने जो बैक्टीरिया का सॉल्यूशन हमने ये था, हमने यहाँ से एक इसमें ले लिया तो नौ एम एल हमारा सिंपल सॉल्यूशन था और एक एम एल हमारा था क्या था वाटर, वो बैक्टीरिया सॉल्यूशन। तो यहाँ पे क्या हुआ, एक एम एल को जब हम नौ एम एल में मिलाएंगे तो हमारा जो बैक्टीरिया सॉल्यूशन है वो क्या हो जाएगा, डाइल्यूट हो जाएगा।
फिर यहाँ से हम और इसको मिलाएंगे तो और ज़्यादा डाइल्यूट हो जाएगा, क्योंकि फिर 10 का भी एक भाग हमने इसमें लेके 9 में अलग मिला दिया, फिर ये और ज़्यादा डाइल्यूट हो जाएगा। तो जब ये ऐसे जाते रहते हैं जाते रहते हैं, यहाँ पे हमारा बैक्टीरिया का जो पार्ट है वो बहुत ही कम बचेगा और हमारा जो डाइल्यूट हो जाएगा सॉल्यूशन बहुत ज़्यादा पतला हो जाएगा, पानी ही पानी मोस्टली हो जाएगा। तो ये हमारा क्या हम कितने करते हैं, डाइल्यूट कर लेते हैं। फिर डाइल्यूट करने के बाद हम करते क्या है कि इसमें से सब में से एक एक एम एल सॉल्यूशन हम अगार प्लेट पे लेते हैं, फिर उसको हम रख देते हैं इनोक्यूबेशन में, किसके लिए, बैक्टीरिया के फॉर्म होने के लिए। उसके बाद जब वो फॉर्म हो जाती हैं उसके बाद हम क्या करते हैं, डाइल्यूशन एक एक एम एल सॉल्यूशन ले लिया। उसके बाद क्या होता है कि डाइल्यूशन की मदद से हमारी एक एक प्लेट पे लगभग 25 से 250 कॉलोनी तक आ जाती हैं। और ये इसलिए इंपॉर्टेंट होता है कि अगर मान लीजिए कोई एक ही प्लेट है, कोई हमारी एक प्लेट है ये, और इसी पे ही अगर बहुत सारी हमारी कॉलोनी हो जाएंगी तो हमको गिनने में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होगी ना, तो हम डाइल्यूट कर देते हैं। इस वजह से क्या होता है, हमारी जो आने वाली हर एक प्लेट है उस पर हमारी जो डाइल्यूट होने, जो हमारे बैक्टीरिया है वो डाइल्यूट होते जाते हैं सॉल्यूशन, और हमारे बैक्टीरिया की संख्या कम होती जाती है, कॉलोनी की संख्या। और जैसे ही कॉलोनी की संख्या हमारी कम होगी, हमारे लिए उनको काउंट करना ईजी हो जाएगा। ये सिंपल हमारा है इसमें, ठीक है। तो हम इसके बाद यहाँ सिंपल इसको काउंट कर लेते हैं। ये हमारा सिंपल था, और आप अगर वो सीरियल डाइल्यूशन वाली और आपको अच्छे से देखनी हो तो आप देख सकते हैं जाके। और यहाँ पे नोट्स में आपको जो पिछली वीडियोस में जो नोट्स दिए उससे थोड़ा सा इसमें मिला के लिख लेना अगर चाहो तो, ठीक है। अब हमारा दूसरा है मेम्ब्रेन फिल्टर मेथड। अब ये भी बहुत ज़्यादा ईजी है। होता क्या है कि इसमें हम लेते हैं एक मेम्ब्रेन फिल्टर, ये हमने मेम्ब्रेन फिल्टर ली और ये भी यहाँ मैंने थोड़ी बड़ी बनाई है जिससे आप लोगों को दिखाई दे ईजिली, पर ये हम इतनी छोटी लेते हैं कि इसमें से हमारे जो बैक्टीरिया है वो पास ना हो। तो ये सिंपल वही वाला हिसाब है जो हम घर पे आटा छानते हैं या हम चाय छानते हैं चाय पत्ती से। जब हम चाय छानते हैं तो क्या होता है, हमारे चाय पत्ती ऊपर रह जाती है उसमें और हमारे चाय चाय नीचे निकल जाती है। तो हमें वहाँ पे चाय चाहिए, लेकिन यहाँ पे हमें ऊपर वाला मटेरियल चाहिए। तो यहाँ से जब हम Culture media पूरा डालते हैं पूरा का पूरा, फिर यहाँ से हमारे जो Culture media का बाकी का जो पार्ट है बैक्टीरिया छोड़ के लिक्विड में कन्वर्ट कर लिया हमने डायल्यूट, तो सारा का सारा नीचे चला जाता है और हमारा जो बैक्टीरिया बैक्टीरिया वो यहाँ पे देख जाता है। देखिए रेड रेड कलर में रह गया ना, फिर वो यहाँ से हम इसको कनेक्ट कर लेते हैं, ये हमारी ये है मेम्ब्रेन फिल्टर एक अलग न्यू फ्रेश Culture media में। अब इसमें एक चीज़ और हम डालते हैं जिसको हम बोलते हैं फ्लोरोसेंट डाई। अब फ्लोरोसेंट डाई हम साथ में मिला देते हैं तो बैक्टीरिया क्या करते हैं, जो कलर की फ्लोरोसेंट डाई होती है उस कलर को अपने आप को एब्जॉर्ब कर लेते हैं और वो कलर हमारा यहाँ ईजिली हमको दिखाई देने लगता है और उन कॉलोनी को हम ईजिली फिर क्या करते हैं, गिन लेते हैं। तो यही हमारा सिंपल है मेम्ब्रेन फिल्टर मेथड। बहुत ही ज़्यादा इजी इजी फ्रेंड्स ये मेथड है, नोट्स आपको मिल ही जाएंगे, बस आपको अच्छे से एक बार सुन लेना है, बेस क्लियर कर लो। एग्जाम में तो आपको खुद ही लिख के आना है, आप लिख के आओगे। और अगर डायग्राम हो सके ना तो डायग्राम आप फ्रेंड जरूर बना के आओ, और जिसमें नहीं होता अगर उसमें भी बना के आ सको ना कुछ उससे रिलेटेड तो और भी अच्छी बात है, ठीक है फ्रेंड। अब हमारा एक और लास्ट मेथड हम इसको देख लेते हैं, इनडायरेक्ट मेथड। ये वैसे हमने उस दोनों से अलग है तो देख लेते हैं। ये हमारा है टर्बिडीमेट्रिक मेथड, इसको हम बोलते हैं टर्बिडीमेट्रिक मेथड। अब इस चीज़ से हम समझते क्या हैं कि टर्बिडिटी हम लोगों ने पहले भी पढ़ी है। टर्बिडिटी बोलती है धुंधलापन।
अब धुंधलापन कैसे है, अब इसको हम देख लेते हैं कि हमने क्या लिया, एक हमने ये हमने एक वो ली सॉल्यूशन लिया, उसमें हमने डाला कुछ Culture media का पार्ट। जैसे यहाँ अलग देख लेते हैं, ये हमारा क्या है, एक कोई फिल्टर है। अब हमने इसमें क्या डाला, अपना Culture media हमारा सॉल्यूशन है, अब हमने Culture media हमने डाला और इसको हमने मिला दिया। अब अगर Culture media में ज़्यादा बैक्टीरिया होंगे तो ये हमारा ज़्यादा धुंधला हो जाएगा। जो हमारा क्लियर सॉल्यूशन है, क्लियर सॉल्यूशन है एक, इसमें हमने Culture media वाला बैक्टीरिया मिला दिया तो वो अगर ज़्यादा धुंधला हो जाएगा, ज़्यादा बैक्टीरिया होंगे। एक ही हमारा और है, अगर हम इसमें क्लियर सॉल्यूशन है, हमने इसमें सिंपल मिलाया जिसमें हमारे बैक्टीरिया नहीं है, तो जब बैक्टीरिया नहीं होंगे तो हमारा सॉल्यूशन क्लियर का क्लियर ही रहेगा, मतलब साफ का साफ रहेगा। तो इस चीज़ से हम यहाँ ये समझते हैं कि जिसमें जितने ज़्यादा बैक्टीरिया होते हैं ना, वो उतना ही ज़्यादा टर्बिडिटी शो करता है, मतलब उतनी ही ज़्यादा धुंधलापन। अब टर्बिडिटी को कैलकुलेट करने के लिए यहाँ पे हमने एक मेथड ले लिया कि हम क्या करते हैं, लाइट पास करते हैं, और यहाँ पे हमने फोटो सेल लगा लिया जो क्या करती है, कैलकुलेट कर लेती है। यहाँ पे मीटर लगा हुआ है। तो यहाँ पे क्या करते हैं, जैसे ही हम यहाँ से हमने सोर्स ऑफ लाइट पास की, फिल्टर के द्वारा पास करते हैं, यहाँ सॉल्यूशन से जैसे ही हमारी वो लाइट पास होगी, मोनोक्रोमेट लाइट, हमारे यहाँ फोटो सेल से हमको पता लग जाएगा कि कोई कितना टर्बिडिटी है कि नहीं है। और जितनी ज़्यादा टर्बिडिटी होगी उसमें उतने ही ज़्यादा बैक्टीरिया होंगे, और जितनी कम टर्बिडिटी होगी उसमें उतने ही कम बैक्टीरिया होंगे। तो ये सिंपल हमारे थे quantitative measurement of bacterial growth, मतलब कितने हमारे बैक्टीरिया हमने सारे ग्रो करके पता कर लिए हैं, कितने होते हैं total count, viable count. I hope आप लोगों को फ्रेंड्स ये पूरी की पूरी वीडियो समझ आई होगी। फिर भी अगर कोई भी डाउट होता है तो आप नीचे पूछ सकते हैं। नेक्स्ट वीडियो में हम इसके आगे के टॉपिक को कवर करेंगे, बहुत जल्द हमारी Unit-1st complete हो जाएगी। तो फ्रेंड्स आपको कोई भी डाउट हो पूछ सकते हैं। और फ्रेंड्स सब्सक्राइब द चैनल अगर आपने अब तक नहीं किया है, क्योंकि इस पर हम ऐसी वीडियोस लाते रहते हैं। तो मिलते हैं आपसे बहुत जल्द, तब तक के लिए thank you, take care, bye bye.